ये अत्यंत निंदनीय है। भगवान गीता में कर्म योग, ज्ञान योग, उपासना योग और क्या होता है, भक्ति योग, ये चार पांच प्रकार के योग होते हैं। इसी का उपदेश दिया है गीता में। और वहाँ जिहाद की बात ही कह रहा है, इतना घटिया है और ऐसे पद पर रह करके इतनी गलत बयान जो इसका गीता के साथ और भगवान कृष्ण के साथ जोड़ रहा है, तो ऐसे आदमी को पागल के अलावा और दूसरा कुछ नहीं कहा जा सकता। ये पगलेट है, चाहे जितने बड़े पद पर रहा, लेकिन इसको ज्ञान, गीता का ज्ञान, महाभारत के ज्ञान, पुराण का ज्ञान और रामायण का ज्ञान बिल्कुल एक पैसे की नहीं है। राजनीति में चाहे जो कुछ भी रहा हो, इसकी जितनी भी निंदा की जाए वो कम ही होगा। भगवान कृष्ण का जो था रोल यही था, उन्होंने जो गीता में किया है उसने कर्म योग, भक्ति योग, उपासना योग और ज्ञान योग, इस सबको उपदेश दिया, जो सारे इतना प्रसिद्ध एक ग्रंथ है हिंदू धर्म में जिसका कोई नहीं है। यहाँ तक कि कचहरी में यही गीता रखा जाता है, यही कसम खा करके लोग अपना अपना बयान देते हैं। तो हम मैं उसकी इनके समस्त बयानों को जो गीता के साथ जिहाद की बात कर रहा है उसका मैं घोर निंदा करता हूँ और सभी लोग इसकी निंदा करेंगे। और ऐसे व्यक्ति को कि ये कि यही कहा जा सकता है कि आदमी सठिया गया हो, पगला गया है और कुछ उसमें नहीं है। ये अत्यंत निंदनीय है। भगवान गीता में कर्म योग, ज्ञान योग, उपासना योग और क्या होता है, भक्ति योग, ये चार पांच प्रकार के योग होते हैं। इसी का उपदेश दिया है गीता में। और वहाँ जिहाद की बात ही कह रहा है, इतना घटिया है और ऐसे पद पर रह करके इतनी गलत बयान जो इसका गीता के साथ और भगवान कृष्ण के साथ जोड़ रहा है, तो ऐसे आदमी को पागल के अलावा और दूसरा कुछ नहीं कहा जा सकता। ये पगलेट है, चाहे जितने बड़े पद पर रहा, लेकिन इसको ज्ञान, गीता का ज्ञान, महाभारत के ज्ञान, पुराण का ज्ञान और रामायण का ज्ञान बिल्कुल एक पैसे की नहीं है। राजनीति में चाहे जो कुछ भी रहा हो, इसकी जितनी भी निंदा की जाए वो कम ही होगा। भगवान कृष्ण का जो था रोल यही था, उन्होंने जो गीता में किया है उसने कर्म योग, भक्ति योग, उपासना योग और ज्ञान योग, इस सबको उपदेश दिया, जो सारे इतना प्रसिद्ध एक ग्रंथ है हिंदू धर्म में जिसका कोई नहीं है। यहाँ तक कि कचहरी में यही गीता रखा जाता है, यही कसम खा करके लोग अपना अपना बयान देते हैं। तो हम मैं उसकी इनके समस्त बयानों को जो गीता के साथ जिहाद की बात कर रहा है उसका मैं घोर निंदा करता हूँ और सभी लोग इसकी निंदा करेंगे। और ऐसे व्यक्ति को कि ये कि यही कहा जा सकता है कि आदमी सठिया गया हो, पगला गया है और कुछ उसमें नहीं है।